हेलो एवरीवन, मैं Shubham Chaturvedi concept competitive classes Madan Mahal Jabalpur से आप सभी के लिए मैथ्स के topic AP, GP and HP का PART 4 लेकर आया हूँ। जैसा कि हमने इसके प्रीवियस पार्ट में PART 3 में जीपी के सभी कॉन्सेप्ट्स को बहुत बढ़िया तरीके से समझ लिया था, अब यहाँ पर हम जीपी के सभी क्वेश्चंस को बहुत बढ़िया तरीके से सॉल्व करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से कहना चाहूँगा कि यदि आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और Bell आइकन पर क्लिक कर लें ताकि हमारे आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको आसानी से प्राप्त होता रहे। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1 में आपको क्या बोला गया है। If P, Q and R in GP, then which is true among the following? यानी कि यदि P, Q और R गुणोत्तर श्रेणी में हो तो निम्नलिखित में से क्या सही है। तो यहाँ पर देखें आप, आपको उनने क्या बोला, यहाँ पर आपको उनने बोला है कि P, Q और R किस पे है, जीपी पे है। अब P, Q और R जीपी में है तो मैंने आपको बताया कि यदि कोई टर्म्स जीपी में होती हैं तो उनका रेशो हमेशा क्या होता है, इक्वल, यानी कि P और Q का जो रेशो होगा Q और R के रेशो के बराबर होगा। और आपको मैंने रेशो निकालना भी बताया है जीपी में कि next term upon first term. तो चलिए करते हैं। तो यहाँ पर P और Q का रेशो निकालें तो Q बाद वाला है तो ये हो जाएगा आपका Q upon P equals to Q और R का रेशो निकालें तो R बाद वाला है तो R ऊपर R अपॉन Q। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं Q इंटू Q, तो क्या हो जाएगा आपका Q square equals to P into R, तो ये हो जाएगा आपका पी आर। अब Q square equals to P R, तो Q बराबर क्या हो जाएगा, under root of P R. तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा कि Q equals to root P R और ये होगा आपका ऑप्शन सी। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा कि मैंने यहाँ पर आपको क्या बताया। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पर। तो क्वेश्चन नंबर 2 है find eighteenth term and sum of 18 terms of the following series, यानी कि नीचे दी गई श्रेणी का 18वां पद एवं 18 पदों का योग ज्ञात करें। तो अब आपकी जो सीरीज है वो क्या है भाई, 2 8 32 dash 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 dash. अब यहाँ पर हमको इसका एटीन्थ टर्म निकालना है, साथ ही साथ में 18 टर्म का सम भी फाइंड करना है। तो चलिए देखते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हम देखें सीरीज में ध्यान से, तो यहाँ पे फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म यानी कि ए, तो ये कितना दिख रहा है आपको, 2 दिख रहा है। उसके बाद कॉमन रेशो निकालें तो कॉमन रेशो के लिए कुछ नहीं, second term upon first term, तो सेकेंड टर्म हो गई आपकी 8 अपॉन फर्स्ट टर्म हो गई 2, तो कैंसिल किया तो ये कितना हो गया 4, तो कॉमन रेशो हो गया आपका 4।
अब चलिए सॉल्व करते हैं। तो हमको एटीन्थ टर्म निकालनी है, मतलब कि टी एटीन का फॉर्मूला निकालना है। तो चलिए करते हैं। यहाँ पर मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया था भाई कि किसी भी जीपी में nth term बराबर क्या होता है, a into R to the power n minus one. यहाँ पर एटीन्थ टर्म है, मतलब कि एन की वैल्यू 18, तो ये हो जाएगा a into R to the power eighteen minus one, यानी कि कितना हो जाएगा 17। तो ये हो गया भाई। अब यहाँ पर इसको सॉल्व करें तो ए की वैल्यू कितनी हो गई आपकी टू इंटू इंटू उसके बाद हम सॉल्व करें तो आर यानी कि कॉमन रेशो कितना है आपका 4 और इसकी पावर कितनी हो गई 17। तो इसकी जो एटीन्थ टर्म होगी वो कितनी हो जाएगी two into four to the power seventeen और ये हो जाएगा हमारे इसके पहले जो क्वेश्चन पूछा गया है उसका आंसर। अब सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। तो सेकेंड क्वेश्चन में क्या है आपका कि हमको इसके 18 टर्म्स का सम फाइंड करना है। तो मैंने आपको sum of n terms in GP का फॉर्मूला बताया था भाई। क्या फॉर्मूला था, एन पदों का योग गुणोत्तर श्रेणी में S n equals to R to the power n minus one upon R minus one into A. यदि ये आर एक से बड़ा है तो, और यदि आर छोटा है एक से तो उस कंडीशन में S n equals to A into one minus R to the power n upon one minus R. तो यहाँ पर देखें तो जो कॉमन रेशो है ये 4 है जो कि एक से ज़्यादा है, तो यहाँ पर हमारा जो फॉर्मूला लगेगा ये लगेगा S n equals to A into R to the power n minus one और अपॉन क्या हो जाएगा आपका आर माइनस वन। तो ये हो गया। अब यहाँ पर ए की बात करें, ए तो कॉमन रेशो, ए आपका फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म कितना है आपका 2, तो ये हो गया मल्टीप्लाई बाय। अब सॉल्व करते हैं भाई, तो आर, आर कितना है 4, तो ये हो गया 4 to the power n, n यानी कि कौन से पद का योग निकालना है हमको 18वें, तो ये हो जाएगा आपका 18 और माइनस वन और अपॉन हो जाएगा आपका 4 माइनस वन, तो ये हो गया भाई। अब इसको सॉल्व करें आगे तो ये हो जाएगा आपका 2, 4 माइनस वन अपॉन का कितना हो जाएगा भाई 3, टू बाय थ्री इंटू ये हो जाएगा आपका 4 टू दी पावर 18 और माइनस कितना हो जाएगा भाई 1। तो आपके इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सम ऑफ 18 टर्म, ये हो जाएगा two by three into four to the power eighteen minus one. तो I hope आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर मैंने आपको क्या समझाया। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 3 पर। तो क्वेश्चन नंबर 3 को देखते हैं भाई। If the fifth term of a GP is eighty, eighty one and first term is 16, what will be the third term? यानी कि एक गुणोत्तर श्रेणी के पांचवा पद 81 और प्र-, पहला पद चौरा सोलह है, तो उस श्रेणी का तीसरा पद क्या होगा। अब जब भी ऐसी कंडीशन रहती है ना जीपी की कि यदि जीपी की आपको दो टर्म दी हुई है और उसके बाद उनने तीसरी टर्म पूछी है तो आप याद रखिएगा कि आप हमेशा उस क्वेश्चन को रेशो मेथड से करेंगे। किससे करेंगे? रेशो मेथड से। तो चलिए करते हैं, यहाँ पर देखते हैं एक जीपी की फिफ्थ टर्म है 81 और फर्स्ट टर्म है 16। तो चलिए करते हैं, फिफ्थ टर्म हो गई 81 और फर्स्ट टर्म हो गई 16, मतलब कि fifth term upon first term बराबर क्या हो जाएगा, फिफ्थ टर्म कितनी है 81, तो फिफ्थ टर्म के सामने 81 अपॉन फर्स्ट टर्म कितनी हो गई 16, तो ये लिख दिया 16, तो ये हो गया भाई। अब फिफ्थ टर्म सॉल्व करेंगे तो फिफ्थ टर्म सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा a into R to the power n minus one, n कितना है यहाँ पर 5, तो ये हो जाएगा आपका a into R to the power 5 में से एक गया यानी कि कितना बचेगा 4, तो फिफ्थ टर्म हो गई आपकी a R to the power 4 upon T one यानी कि फर्स्ट टर्म। तो फर्स्ट टर्म आपको भी पता है कितनी होती है ए बराबर कितना हो गया आपका 81 अपॉन 16, ये हो गया। ए से ए क्या हो गया आपका cancel, R to the power 4 equal to eighty one upon sixteen, तो R to the power 4 equal to आपको भी पता है कि 81 किसका, किसकी पावर 4 होता है 3 की, और 16 किसकी पावर होता है आपकी 2 की, तो 2 की पावर 3 की पावर 4 हो गया आपका 16 और 2 की पावर 4 3 की पावर 4 हो गया 81 और 2 की पावर 4 कितना हो गया 16। पावर 4 से पावर 4 कैंसिल, तो आर यानी कि कॉमन रेशो कितना निकल गया आपका थ्री बाय टू। तो I hope आपको यहाँ तक बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा। अब उनने क्या पूछा कि श्रेणी का तीसरा पद क्या है, यानी कि हमको थर्ड टर्म निकालनी है, मतलब कि टी थ्री का मान निकालना है, तो टी थ्री निकाल लेते हैं भाई। तो ये हो जाएगा T three equal to A into R to the power three minus two, यानी कि कितना हो जाएगा 2। तो टी थ्री बराबर ए आर स्क्वायर, ए कितना है आपका, फर्स्ट टर्म कितनी है 16, तो ये हो गया आपका 16 इंटू आर, आर यानी कि कॉमन रेशो, तो ये हो गया आपका थ्री बाय टू और इसका स्क्वायर, तो थ्री बाय टू का स्क्वायर, तो इन दोनों का हमने स्क्वायर कर दिया, तो ये हो जाएगा आपका 16 मल्टीप्लाई बाय 3 का स्क्वायर 9 और अपॉन 2 का स्क्वायर कितना हो जाएगा आपका 4। 4 से 16 कितनी बार कैंसिल होगा भाई आपका 4 बार होगा, 4 इंटू नाइन, तो आपके इस क्वेश्चन का आंसर कितना हो जाएगा 36, और ये हो जाएगा आपके इस क्वेश्चन का आंसर। तो I hope आपको ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा कि इस क्वेश्चन में मैंने आपको क्या बताया। तो याद रखिएगा कि जब भी जीपी में दो टर्म्स दी हुई होती हैं तो आप हमेशा उसको क्या करें कि रेशो मेथड से सॉल्व करें, तो वो बहुत आसानी से और कम समय में आपका सॉल्व हो जाएगा। चलिए अब देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 4 को। तो the seventh terms of a GP is 8 times the fourth term, what will be the first term if its fifth term is 48। यानी कि किसी गुणोत्तर श्रेणी का सातवां पद उसके चौथे पद का 8 गुना है, तो श्रेणी का प्रथम पद क्या होगा जबकि पांचवा पद 48 है। चलिए तो देख लेते हैं यहाँ पर। अब देखिए आपको उनने क्वेश्चन में क्या बोला है कि जो सेवेंथ टर्म है वो फोर्थ टर्म का एट टाइम है, यानी कि सेवेंथ टर्म फोर्थ टर्म का एट टाइम है। तो यहाँ पर मैंने इसको सॉल्व लिख दिया भाई कि सेवेंथ टर्म जो हो गया ये फोर्थ टर्म का, फोर्थ टर्म का कितने टाइम हो गया भाई, एट टाइम हो गया, तो ये कर दिया। अब देखिए यदि सेवेंथ टर्म निकालेंगे तो a into R to the power n minus one से एन कितना है यहाँ पर सेवन, तो ये हो जाएगा a into R to the power seven minus one, seven minus one यानी कितना हो जाएगा सिक्स, तो ये हो गया बराबर एट इंटू, अब यहाँ पर हम क्या करते हैं कि फोर्थ टर्म निकालते हैं तो a into R to the power n minus one और आर यहाँ पर फोर है तो फोर्थ टर्म है तो a into R to the power four minus one यानी कि कितना हो जाएगा थ्री। अब यहाँ पर इसको सॉल्व करते हैं तो ए से ए कैंसिल हो गया, r to the power six और r to the power three. अब आपको भी पता है कि डिवाइड में पावर माइनस होता है तो यहाँ पर हो जाएगा r to the power six minus three यानी कि कितना हो जाएगा आपका थ्री और इक्वल्स टू कितना हो जाएगा भाई eight. R to the power three equals to eight तो आर इक्वल्स टू कितना हो जाएगा भाई टू, एट किसका क्यूब होता है टू का, तो ये हो गया। अब आपको उनने क्या बोला कि श्रेणी का फिफ्थ टर्म कितना है फोर्टी एट, यानी कि टी फाइव बराबर कितना हो जाएगा भाई फोर्टी एट। अब डायरेक्ट लिखते हैं एट्थ टर्म को, फिफ्थ टर्म को, तो फिफ्थ टर्म हो जाएगी ए आर की पावर फाइव माइनस वन यानी कि कितना हो जाएगा फोर बराबर कितना हो गया फोर्टी एट। अब देखिए ए तो आपको नहीं पता है भाई, मल्टीप्लाई बाय आर, आर यानी कि कॉमन रेशो, कॉमन रेशो कितना है भाई आपका टू, तो ये हो गया टू की पावर फोर और इक्वल्स टू कितना हो जाएगा फोर्टी एट। अब आपको भी पता है टू की पावर फोर कितना होता है सिक्सटीन, और सिक्सटीन से फोर्टी एट कितनी बार जाएगा थ्री बार, तो ए बराबर थ्री, तो इसका जो फर्स्ट टर्म आएगी वो कितनी आ जाएगी थ्री, और ये हो जाएगा हमारे इस क्वेश्चन का आंसर। तो I hope आपको ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा। यहाँ पर मैंने क्वेश्चन को आपके लिए केवल समझाने के लिए स्टेप बाय स्टेप सॉल्व किया है, आपको एग्जाम में इसको डायरेक्ट ही सॉल्व करना है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे, तो क्वेश्चन नंबर फाइव को देखें हम, तो क्वेश्चन नंबर फाइव में आपको क्या बोला गया है कि find the number of terms on the series, यानी कि नीचे दी गई श्रेणी में पदों की संख्या ज्ञात करें। सीरीज क्या है आपकी one by eight minus one by twenty seven one by nine dash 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 minus seven twenty nine, मतलब कि यहाँ पर जो एंथ टर्म दिख रही है, एंथ टर्म दिख रही है, ये कितनी दिख रही है माइनस सेवन ट्वेंटी नाइन, और जो फर्स्ट टर्म है यानी कि ए है ये कितना दिख रहा है आपको वन बाई एट्टी वन। अब हम यहाँ पर क्या करते हैं कि कॉमन रेशो और निकाल लेते हैं। कॉमन रेशो मतलब कि second term upon first term, तो सेकेंड टर्म हो गई आपकी minus one upon twenty seven और अपॉन फर्स्ट टर्म जो हो गई आपकी ये कितनी हो गई आपकी वन अपॉन एट्टी वन। अब यहाँ पर आप देखें तो वन से one cancel, twenty seven one ज़ा ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी सेवन थ्री ज़ा एट्टी वन, और आपको भी पता है कि नीचे वाला नंबर कहाँ चला जाता है ऊपर, तो common ratio R equals to three into minus one यानी कितना हो जाएगा माइनस थ्री, तो ये हो गया, यानी कि कॉमन रेशो कितना हो गया आपका माइनस थ्री। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा और इसको आप ओरली भी देख सकते हैं कि वन बाई एट्टी सेवन से वन बाई ट्वेंटी सेवन हो गया, यानी कि यहाँ पर देखें एट्टी सेवन से ट्वेंटी सेवन यानी कि थ्री टाइम्स हो गया तो थ्री, और यहाँ पर यदि हम देखें तो माइनस हुआ है तो माइनस, तो ये हो गया भाई। तो यहाँ पर कॉमन रेशो हो गया आपका माइनस थ्री। अब चलिए सॉल्व करते हैं हम इसको। तो एंथ टर्म हो गई माइनस सेवन ट्वेंटी नाइन, तो एंथ टर्म हो गई माइनस सेवन ट्वेंटी नाइन, ठीक है भाई, इक्वस टू। अब यहाँ पर ए, ए यानी कि फर्स्ट टर्म, तो फर्स्ट टर्म कितनी हो गई आपकी भाई वन बाई एट्टी वन, तो ये हो गया वन बाई एट्टी वन और मल्टीप्लाई बाय कॉमन रेशो, तो कॉमन रेशो हो गया माइनस थ्री और ये हो जाएगा आपका कितना हो जाएगा भाई एंथ टर्म है तो ये हो जाएगा आपका एन माइनस वन, तो ऊपर हो गई पावर कितनी हो गई एन माइनस वन। तो I hope यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। अब देखिए ध्यान से समझिएगा, एकदम डायरेक्ट सॉल्व कर रहा हूं मैं। 729 का मतलब हो जाएगा, 729 का मतलब हो जाएगा 9 का क्यूब, और 9 किसका स्क्वायर होता है 3 का, क्योंकि हमको क्या करना है कॉमन रेशो 3 है तो 3 की पावर में इसको तोड़ना है। तो आप देखें 729 क्या होता है 9 का क्यूब यानी कि क्यूब हो गया, उसके बाद 9 क्या होता है 3 का स्क्वायर यानी कि इंटू टू, तो 3 इंटू टू यानी कि 6, तो मतलब कि 729 याद रखिएगा कितना होता है 3 टू दी पावर 6, ये हो गया मल्टीप्लाई बाय। अब यहाँ पर देखें हम तो 81 का क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो 81 का गुणा हो जाएगा यहाँ पर, और 81 यानी कि 3 टू दी पावर 4, तो ये हो गया 3 टू दी पावर 4, तो ये हो गया equals to minus three to the power n minus one. तो I hope आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। अब देखिए ये हो गया minus three into three to the power six into three to the power four. आपको भी पता है कि बेस सेम है तो पावर ऐड होती है, three plus six, six plus four कितना हो जाएगा आपका टेन, इक्वस टू ये हो जाएगा आपका minus three to the power n minus one. अब आप देख लें तो left hand side right hand side दोनों में जो बेस है वो माइनस थ्री है, तो ये हो गया। अब हम क्या करते हैं इसकी पावर को कंपेयर करते हैं तो n minus one equals to ten. अब n minus one equals to ten हो गया आपका, तो सीधी सी बात है कि n equals to minus one इस साइड जाएगा तो प्लस वन, और ये हो जाएगा टेन प्लस वन यानी कि कितना हो जाएगा इलेवन। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा कि इस AP में टोटल कितनी टर्म्स थी भाई इलेवन। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा n इक्वल्स टू इलेवन। तो यहाँ पर मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप समझा रहा हूँ, इसलिए क्वेश्चन लेंदी है, याद रखिएगा। बाकी क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका बहुत सरल है और आप इसको 30 सेकेंड के अंदर भी सॉल्व कर सकते हैं। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखें।
The fourth term and tenth term of a GP are one by three and two forty three respectively. Find the second term. यानी कि उनने बोला है कि किसी गुणोत्तर श्रेणी का चौथा एवं दसवां पद एक बटे तीन और दो सौ तिरालीस है तो उसका दूसरा पद क्या होगा। अब मैंने आपको बताया अब भी प्रीवियस क्वेश्चंस में कि यदि किसी भी जीपी में आपको दो टर्म दिखती हैं तो आप हमेशा उसको क्या करें, रेशो मेथड से सॉल्व करें। अब रेशो मेथड से सॉल्व करना है तो बहुत आसान है वो। और एक चीज़ और आप याद रखिएगा, जब भी आप रेशो मेथड से सॉल्व करें तो बड़ी टर्म को हमेशा ऊपर लिखें और छोटी टर्म को नीचे लिखें। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि यहाँ पर फोर्थ टर्म और टेंथ टर्म है तो हम रेशो निकालेंगे तो बड़ी टर्म को ऊपर लिखेंगे यानी कि टी टेन अपॉन छोटी टर्म को नीचे, तो ये हो गया टी फोर। अब देखिए तो यहाँ पर फोर्थ टर्म कितनी दी हुई है आपको वन बाई थ्री, तो ये लिख दिया हमने वन बाई थ्री, और टेंथ टर्म कितनी दी हुई है टू फोर्टी थ्री, तो ये लिख दिया हमने टू फोर्टी थ्री। अब आपको भी पता है नीचे वाला नंबर कहाँ जाता है ऊपर, तो ये हो गया आपका सेवन ट्वेंटी नाइन। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि two forty three into three seven twenty nine. अब यहाँ पर सॉल्व करते हैं, चलिए। तो टेंथ टर्म यदि हम करेंगे तो a into r to the power n minus one, a into r to the power ten minus one, ten minus one यानी कि कितना हो जाएगा नाइन अपॉन यहाँ पर फोर्थ टर्म करेंगे तो ये हो जाएगा a into r to the power four minus one यानी कि कितना हो जाएगा थ्री। तो ए से ए क्या हो गया आपका कैंसिल हो गया। अब आपको भी पता है कि डिवाइड में क्या होती है पावर माइनस, तो r to the power nine minus three कितना हो जाएगा भाई सिक्स, तो ये हो गया आपका बराबर सेवन ट्वेंटी नाइन। अब सेवन ट्वेंटी नाइन को भी हमको पावर सिक्स में करना पड़ेगा और अब भी प्रीवियस क्वेश्चन में मैंने आपको बताया कि सेवन ट्वेंटी नाइन मतलब क्या होता है थ्री टू दी पावर सिक्स, ये चीज़ आपको याद रखनी पड़ेगी। थ्री की power one three, three to the power two nine, three to the power three twenty seven, three to the power four eighty one, three to the power five two forty three and three to the power six seven twenty nine. ये चीज़ आपको याद रखनी पड़ेगी। तो सीधी सी बात है, पावर सिक्स से पावर सिक्स कैंसिल, तो आर इक्वल टू कितना हो गया थ्री, यानी कि कॉमन रेशो कितना हो गया थ्री। अब आप देखें तो आपको उनने क्या बोला है कि इसकी दूसरी टर्म क्या होगी, यानी कि सेकेंड टर्म आपको फाइंड करनी है। अब आप ध्यान से देखें, आप या तो फर्स्ट टर्म निकालेंगे उसके बाद लंबी चौड़ी मेथड से सॉल्व करेंगे, या फिर आप ध्यान से देखें। आप देखें तो फोर्थ टर्म आपको गिवन है, कितनी गिवन है वन बाय थ्री। तो यदि हम ऐसा कर सकते हैं क्या कि फोर्थ टर्म से हमको फोर्थ टर्म गिवन है, फोर्थ टर्म गिवन है और सेकेंड टर्म निकालनी है, तो सीधी सी बात है यहाँ पर मैं क्या करूँगा, फोर्थ टर्म गिवन है और सेकेंड टर्म निकालनी है तो मैं कैसे सॉल्व करूँगा भाई इसको, बहुत आसान तरीके से सॉल्व करूंगा। मैं क्या करूंगा कि फोर्थ टर्म सेकेंड टर्म में यदि कॉमन रेशो आर का मल्टीप्लाई करूंगा तो थर्ड आ गई, फिर एक और आर का मल्टीप्लाई किया तो फोर्थ टर्म आ गई कि नहीं आ गई, आ गई भाई। सेकेंड टर्म में मैंने कॉमन रेशो का मल्टीप्लाई किया थर्ड टर्म, उस पर फिर कॉमन रेशो का मल्टीप्लाई किया फोर्थ टर्म आ गई। तो यहाँ पर हमको सेकेंड टर्म नहीं पता तो टी टू नहीं पता भाई, multiply by common ratio three, multiply by common ratio three, Equals to fourth term, fourth term कितनी है आपकी वन बाय थ्री, तो ये हो गया। तो टी टू इक्वल्स टू कितना हो जाएगा थ्री इंटू थ्री नाइन, और इसका क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो one by three into nine कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन। तो आपके इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा कि इसकी सेकेंड टर्म जो होगी वो कितनी हो जाएगी वन अपॉइंट ट्वेंटी सेवन। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि यहाँ पर मैंने आपको इस क्वेश्चन में क्या समझाया। फिर से देखें आप, सेकेंड टर्म में आर का मल्टीप्लाई किया, थर्ड टर्म फिर आर का मल्टीप्लाई किया तो फोर्थ टर्म, बस यही सॉल्व किया। फोर्थ टर्म गिवन थी, सेकेंड टर्म निकालनी थी तो हमने कर लिया। जैसे सपोज आप मान लीजिए, सपोज आप मान लीजिए कि आपको क्या करना है, आप सपोज आप मान लीजिए कि आपको क्या करना है कि आपको सपोज सेकेंड टर्म गिवन है, ठीक, और आपको क्या करना है कि जीपी में सपोज मान लीजिए कि एट्थ टर्म का एट्थ टर्म फाइंड करना है, तो आप कुछ नहीं करिए, बस एट माइनस टू यानी कितना हो गया सिक्स, तो are to the power six का क्या कर दीजिए मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो डायरेक्ट क्या हो जाएगा आपकी एट्थ टर्म निकल जाएगी। फिर से समझिए, जैसे सपोज आपको फिफ्थ टर्म गिवन है और आपको क्या करना है, सपोज मान लीजिए कि टेंथ टर्म फाइंड करनी है, तो कुछ नहीं करिए आप, टेन माइनस फाइव कितना हो जाएगा फाइव, तो are to the power five का आप क्या कर दीजिए डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो I hope आपको ये बहुत बढ़िया तरीके से कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा कि ये मैंने आपको क्या बताया। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन को देखते हैं। तो इस पे बोला गया है find the geometric mean of one by eight and one twenty eight, यानी कि एक बटे आठ एवं एक सौ अट्ठाईस का गुणोत्तर माध्य ज्ञात करें। तो मैंने आपको ज्योमेट्रिक मीन या फिर गुणोत्तर माध्य को निकालने की ट्रिक बताई कि सबसे पहले जितने भी नंबर हों उस रूट को लिख लो, उतनी रूट लिखो। यदि दो नंबर है तो स्क्वायर रूट और तीन नंबर है तो क्यूब रूट। अब यहाँ पर टोटल दो नंबर हैं तो ये हमने लगाई स्क्वायर रूट, उसके बाद फिर दोनों नंबर का मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये हो जाएगा आपका वन बाय एट और मल्टीप्लाई बाय वन ट्वेंटी एट। अब इसको कैंसिल करेंगे तो एट वन ज़ा एट और बचेगा फोर, एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, तो ये हो गया आपका। तो सीधी सी बात है रूट सिक्सटीन और रूट सिक्सटीन आपको भी पता है कितना होगा फोर, तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा कि इनका जो ज्योमेट्रिक मीन यानी कि गुणोत्तर माध्य होगा वो कितना होगा फोर। तो I hope आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर। तो क्वेश्चन नंबर एट पर बोला गया है The sum of the first and third term of a GP is 20 and sum of its first three terms is 26. Find the progression, यानी कि किसी गुणोत्तर श्रेणी के पहले और तीसरे पद का योग 20 है और पहले तीन पदों का योग 26 है, तो वह श्रेणी क्या होगी। अब चलिए इसको हम ऑप्शन से ही सॉल्व करते हैं। तो ऑप्शन में देखें यदि हम, तो ऑप्शन ए में आपको क्या बोला गया है, टू सिक्स एंड एट। तो यदि हम ध्यान से देखें ऑप्शन ए में टू सिक्स और एट, और यदि हम देखें तो एटीन है ये, सॉरी टू सिक्स एंड एटीन। तो यहाँ पर आपको भी दिख रहा है कि टू थ्री ज़ा कितना हो गया आपका सिक्स, और सिक्स थ्री ज़ा कितना हो जाएगा आपका एटीन। यानी कि आपको दिख रहा है कि ये सीरीज जो है जीपी में है। अब हम कंडीशन देखते हैं, तो कंडीशन में क्या बोला है कि पहली और थर्ड टर्म का सम ट्वेंटी है। देख लीजिए आप, फर्स्ट एंड थर्ड सम का टर्म सम ट्वेंटी है, तो फर्स्ट टर्म टू और थर्ड टर्म एटीन, तो इसका सम ट्वेंटी, पहली कंडीशन फॉलो हो गई। सेकेंड कंडीशन बोली उसने कि तीनों टर्म्स का जो सम है वो ट्वेंटी सिक्स है, तो आप देख लीजिए टू एंड सिक्स एट, एट और एटीन कितना हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स, मतलब दूसरी कंडीशन भी फॉलो, पहली कंडीशन भी फॉलो, दूसरी कंडीशन भी फॉलो, तो हमारा ए तो आंसर हो ही जाएगा। अब हम देखें आगे, तो ऑप्शन बी देखें हम यदि ध्यान से, तो ऑप्शन बी देखें तो यहाँ पर सीरीज में आपकी जो जीपी चल रही है ये हो गई आपकी एटीन सिक्स और टू। अब ध्यान से देखें तो एटीन का वन बाय थ्री, एटीन का वन बाय थ्री सिक्स और सिक्स का वन बाय थ्री यानी कि कितना हो गया टू, तो इनका रेशो भी सेम है, मतलब कि ये सीरीज भी आपकी जीपी है। अब कंडीशन में क्या बोला कि पहली और थर्ड सम का जो, पहली और थर्ड टर्म का जो सम है वो ट्वेंटी होना चाहिए, तो देख लीजिए आप एटीन और टू कितना हो गया ट्वेंटी, और सेकेंड कंडीशन बोली कि तीनों टर्म्स का सम ट्वेंटी सिक्स होना चाहिए, तो देख लीजिए आप एटीन और सिक्स ट्वेंटी फोर और टू ट्वेंटी सिक्स, तो ये भी फॉलो हो गया, मतलब कि इस पे भी दोनों कंडीशन फॉलो हुई, मतलब कि ऑप्शन बी भी सही है। अब ऑप्शन सी दिख रहा है आपको बोथ, तो आपके इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बोथ, और ये होगा आपके इस क्वेश्चन का आंसर। तो I hope आपको ये क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पर। तो क्वेश्चन नंबर नाइन को देखें, the sum of the three numbers in a GP is fourteen and sum of their square is eighty four, find the largest number. यानी कि किसी गुणोत्तर श्रेणी के पहले तीन पदों का योग चौदह एवं उनके वर्गों का योग कितना है चौरासी है, तो बड़ी संख्या क्या होगी। मतलब देखिए एक जीपी है, उसके तीन नंबर जो हैं, तीन नंबर जो हैं उनका जो सम होना चाहिए, उनका जो सम होना चाहिए वो कितना होना चाहिए फोर्टीन, ठीक है भाई, तीन नंबर का सम होना चाहिए फोर्टीन, ठीक है। उसके बाद उनने क्या बोला, उसके बाद उनने बोला कि तीनों नंबर के स्क्वायर का सम, यानी कि तीनों संख्याओं के वर्गों का जो योग है, तीनों संख्याओं के वर्गों का जो योग है वो कितना होना चाहिए एट्टी फोर होना चाहिए। अब आपसे उसने बोला सबसे बड़ी संख्या क्या होगी, तो इसको भी यदि हम ऑप्शन से करेंगे तो ज़्यादा इजी पड़ेगा। तो ऑप्शन ए है एट, अब ऑप्शन ए है एट तो सीधी सी बात है सबसे बड़ी संख्या एट है, और यदि जीपी है तो इसको यदि हम करेंगे तीन नंबर्स हैं सीरीज बनाएंगे यदि हम, तो सीधी सी बात है जीपी बनाना है तो चलिए यहाँ पर कुछ का मल्टीप्लाई करते हैं या फिर हाफ करके देखते हैं, तो हाफ करते हैं। 8 का हाफ कितना हो जाएगा 4 और 4 का हाफ कितना हो जाएगा 2। तो यहाँ पर मैंने एक जीपी बनाने की कोशिश की है 8 की मदद से। अब पहली कंडीशन उनने बोली कि तीनों टर्म्स का जो सम है वो कितना होना चाहिए 14। तो देख लीजिए 2 और 4 6, 6 और 8 कितना हो गया 14। पहली कंडीशन फॉलो। सेकेंड कंडीशन है कि तीनों टर्म्स के सम स्क्वायर का सम कितना होना चाहिए 84। तो देखिए 2 का स्क्वायर कितना 4 प्लस 4 का स्क्वायर कितना 16 प्लस 8 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 64। और अगर आप ध्यान से देखें तो 64 और 16 80, 80 प्लस 4 यानी 84। सेकेंड कंडीशन भी फॉलो हो रही है, <clears throat> दोनों कंडीशन फॉलो हो रही है, मतलब हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ए। तो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा कि मैंने यहाँ पर क्या किया है। ये क्वेश्चन थोड़ा सा कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन है, इसको हम कॉमन सेंस से सॉल्व करेंगे तो हमारे लिए ज़्यादा इजी रहेगा। तो I hope आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 10 को देखते हैं। तो इस पे बोला गया है a boy agrees to work at the rate of 1 rupees on the first day, 2 rupees on the second day and 4 rupees on the third day and so on. How much will the boy get if he start working on 5th of February and finished on the 25th of February? तो चलिए देखते हैं यहाँ पर एक लड़का इस कार्य पर, इस शर्त पर कार्य करता है कि वह पहले दिन 1 रुपये, दूसरे दिन 2 रुपये, तीसरे दिन 4 रुपये और इसी प्रकार से आगे भी मजबूर, मजदूरी लेता रहेगा। तो यदि वह इस, यह काम को 5 फरवरी को शुरू करे एवं 25 फरवरी को पूरा करे तो उसकी कुल मजदूरी कितनी होगी। तो चलिए देख लेते हैं इस क्वेश्चन को यहाँ पर हम। तो देखिए लड़का जब पहले दिन काम करता है तो उसकी मजदूरी कितनी है 1 रुपये, दूसरे दिन काम करता है तो डबल हो जाती है 2 रुपये और तीसरे दिन काम करता है तो उसका डबल हो जाती है 4 रुपये। मतलब सीधी सी बात है मजदूरी डबल हो रही है। और इसके बाद उनने क्या बोला, इसके बाद उनने बोला है कि लड़का काम शुरू करता है 5 फरवरी को और ख़त्म करता है 25 फरवरी को, तो उसकी टोटल मजदूरी निकालनी है। अब देखिए 5 फरवरी को एक दिन और 25 फरवरी तक जाना है तो 20 दिन और, 5 फरवरी का दिन काम किया और उसके बाद 25 फरवरी तक काम करेगा तो 20 दिन और, यानी 5 फरवरी का एक दिन और 20 दिन और, मतलब कि यहाँ पर हमको उसके कितने दिन की मजदूरी निकालनी है, टोटल 21 दिन की मजदूरी निकालनी है। तो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब यदि हम बात करें तो फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म यानी कि आपका फर्स्ट टर्म ए कितनी हो जाएगी 1। उसके अलावा बात करें कॉमन रेशो, तो आप भी देखें कि डबल होता जा रहा है तो कॉमन रेशो कितना हो गया 2। अब हमको उसके 21 दिन की मजदूरी निकालनी है, यानी कि हमको निकालना है सम ऑफ 21 टर्म्स। तो आपको भी पता है sum of n terms formula क्या होता है, a into R to the power n minus one upon R minus one. अब ए कितना है यहाँ पर आपका 1, तो ये हो गया 1 मल्टीप्लाई बाय are कितना है 2, तो ये हो जाएगा आपका 2 टू दी पावर एन यानी कि 21 और माइनस वन और upon N R minus one, तो ये हो जाएगा आपका टू माइनस वन। अब टू माइनस वन वन, तो इसका तो सॉल्व हो, वो हो जाएगा आपका, ये सिंपल हो जाएगा। तो ये हो जाएगा आपका two to the power twenty one minus one, तो यहाँ पर उसके 21 दिनों की टोटल मजदूरी हो जाएगी two to the power twenty one minus one, यानी कि हमारा ऑप्शन डी। तो I hope आपको ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि इस क्वेश्चन में मैंने आपको क्या समझाया। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 11 पे, ये हमारे जीपी का लास्ट क्वेश्चन है, तो देख लेते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 11 पे बोला गया है कि terms A one and B are in A P and one A and B are in G P, find A and B, यानी कि ए एक और बी समांतर श्रेणी में है जबकि वन ए और बी गुणोत्तर श्रेणी में है, तो ए तथा बी का मान क्या होगा। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन भी आपको ऑप्शन से सॉल्व करना ज़्यादा इजी रहेगा। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले उनने क्या बोला, उनने बोला ए वन और बी किस पे है भाई, ए वन और बी किस पे है, AP पे है, ठीक है। और उसके बाद उनने बोला है, उसके बाद उनने क्या बोला है कि वन ए एंड बी ये किस पे है भाई, जीपी पे है। वन ए एंड बी किस पे है, जीपी पे है, ठीक है। तो आपको उनने बोला ए और बी का मान क्या होगा, तो ऑप्शन से सॉल्व करते हैं। ऑप्शन वन है आपका, ऑप्शन ए है टू एंड फोर, तो ए की वैल्यू टू और बी की वैल्यू फोर, तो चलिए यहाँ पे वन हो गया। तो अगर आप देखें तो AP में यदि होती है कोई भी आपकी टर्म AP में होती है तो उनका डिफरेंस सेम होता है। यहाँ पर देखें टू और वन का डिफरेंस वन और वन और फोर का डिफरेंस थ्री, मतलब डिफरेंस तो सेम नहीं है, इसलिए ऑप्शन ए तो हमारा क्या हो गया, गलत हो गया। अब ऑप्शन टू को चेक करते हैं, तो चलिए ऑप्शन टू को चेक करते हैं हम। तो ऑप्शन टू में है माइनस टू और वन, मतलब कि ए की वैल्यू माइनस टू और बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी वन और बीच में भी आपका वन। तो चलिए यहाँ पर देखें माइनस टू और वन का डिफरेंस हो जाएगा आपका कुल मिला के कितना थ्री, और उसके बाद इनका डिफरेंस लेंगे तो ज़ीरो, डिफरेंस सेम नहीं है, मतलब कि दूसरा वाला भी आपका गलत। अब तीसरा ऑप्शन चेक कर लेते हैं हम, तो चलिए तीसरा ऑप्शन चेक करते हैं। ए और बी की वैल्यू कितनी हो गई फोर और वन, मतलब कि ए की वैल्यू फोर और बी की वैल्यू वन, और यहाँ पर बीच में भी वन, तो यहाँ पर भी देखें आप डिफरेंस कितना हो गया तीन, और यहाँ पर डिफरेंस जीरो, डिफरेंस सेम नहीं है, मतलब कि ऑप्शन सी भी गलत। अब तीन ऑप्शन गलत हैं शुरू के, तो आपको भी पता है कि आंसर कौन सा हो जाएगा, चौथा वाला, तो डी हमारा आंसर है। और चलिए आपको प्रूव करके भी दिखा देता हूँ। अब तो यहाँ पर ए और बी की वैल्यू माइनस टू और फोर, तो चलिए करते हैं। ए की value minus two comma B की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी फोर और बीच में कितना हो जाएगा वन। अब यहाँ पर यदि आप इनका डिफरेंस लें तो देखिए वन माइनस माइनस टू यानी कि इनका डिफरेंस थ्री और फोर माइनस वन यानी कि डिफरेंस थ्री, डिफरेंस सेम है मतलब कि AP पे हो गई। अब चलिए आगे का देखते हैं, तो यहाँ पर वन ए की वैल्यू कितनी हो गई माइनस टू और बी की वैल्यू कितनी हो गई फोर। तो यहाँ पर भी आप देखें, देखिए वन इंटू माइनस टू कितना हो जाएगा माइनस फोर, और minus two into minus two कितना हो जाएगा आपका फोर। यानी कि यहाँ पर कुल मिला के कितने का इंटू हो रहा है, माइनस टू का इंटू हो रहा है। वन में माइनस टू का इंटू किया तो माइनस टू आया, माइनस टू में माइनस टू का इंटू किया तो माइनस माइनस कैंसिल और टू इंटू टू तो कितना हो जाएगा प्लस फोर। तो ये हो जाएगा। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो गया two minus two comma four, ये हो जाएगा हमारे इस क्वेश्चन का आंसर। तो I hope आपको ये क्वेश्चन, सभी के सभी क्वेश्चंस बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आ गए होंगे। यदि आप इन क्वेश्चंस को अच्छे से प्रैक्टिस कर लेते हैं तो आप यकीन मानिए कि आपसे एग्जाम में इसका क्वेश्चन बहुत आसानी से बन जाएगा। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स तक ज़रूर शेयर करें ताकि वे भी इस लॉकडाउन के समय में अपनी तैयारी को जारी रख सकें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।